जब भी हम किसी से मिलते हैं हम सबसे पहले उसकी स्माइल नोटिस करते हैं और स्माइल को खूबसूरत बनाने के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं आपके दांत, आपके teeth. और दांतों का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और घर पर आप अपने दांतों का ख्याल कैसे रख सकते हैं ये आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। सब कहते हैं कि दिन में 2 बार ब्रश ज़रूर करना चाहिए। ऐसा क्यों है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो जब रात को आप सोते हैं तो 8 घंटे आपने कुछ खाया पिया नहीं होता है, इससे माउथ में बैक्टीरिया और जर्म्स प्रोड्यूस हो जाते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि सुबह उठते ही आप ब्रश करें, नहीं तो वो बैक्टीरिया और एसिड्स धीरे धीरे आपके दांतों को ख़राब करने लगते हैं। अच्छा, मेक श्योर जब भी आप ब्रश करें तो फटाफट आपको 20-30 सेकेंड नहीं, गिनती से आपको 120 सेकंड यानी कि 2 मिनट आपको ब्रश जरूर करना है। और उसी के अलावा रात का ब्रश भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सो that ताकि जो भी आपने खाया वो आपके दांतों से अच्छे से क्लियर हो जाए। अब बात करते हैं आपके toothbrush के चुनाव की। बहुत बार हम हार्ड टूथब्रशेस का इस्तेमाल करते हैं और ऐसा हमें लगता है कि हार्ड toothbrush हमारे दांतों को अच्छे से क्लीन करेंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो हार्ड toothbrush है वो धीरे धीरे आपके दांतों के इनेमल को वेयर आउट करने लगता है और आपके दांत और भी ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं। अच्छा, उसी के अलावा जब भी आपने कोई डार्क कलर्ड वेजिटेबल्स खाए हैं या फिर अपने आपके खाने में हल्दी ज़्यादा है, अपने दोस्तों के साथ वाइन पी है, तो मेक श्योर तब भी आप ब्रश ज़रूर करें, क्योंकि इससे आपके teeth स्टेन्ड हो सकते हैं, आपके teeth का कलर डार्क हो सकता है। एंड जब भी आप ग्रीन वेजिटेबल्स खाएं जैसे कि पालक, टिंडे, तोरी, ब्रोकली, उसके बाद भी ब्रश करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो अक्सर दांतों में चिपक जाती है, स्टिकी होती है और उससे कैविटी होने का खतरा बढ़ जाता है। अच्छा, एक और चीज़ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जो हम इग्नोर कर देते हैं वो है टंग क्लीनिंग। टंग क्लीनिंग भी आपकी dental हाइजीन का हिस्सा है और अगर आप रेगुलरली टंग क्लीन नहीं करते हैं तो उस वजह से भी आपको बैड ओडर यानी कि मुंह से बदबू आने की शिकायत भी हो सकती है। एंड उसी के साथ साथ फ्लॉसिंग करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि आप किसी भी केमिस्ट की दुकान से ले सकते हैं। सो आपको हफ्ते में 2 से 3 बार फ्लॉस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आपके दांतों के बीच में जो भी गंदगी है, जो भी फंसा हुआ खाना है, वो ईजिली निकल पाए। उसी के साथ साथ अगर ओवरऑल आपके दांत सेंसिटिव हैं या फिर गर्म ठंडा खाने पर आपके दांतों में झंझनाहट भी होती है तो आप नमक के गुनगुने पानी से कुल्ला आप कर सकते हैं, क्योंकि वो भी ओवरऑल आपके दांतों को क्लीन करता है और साथ साथ सारे बैक्टीरिया को रिमूव करता है। अच्छा, उसी के अलावा दांत में दर्द होने पर अगर आप आइस पैक भी रखते हैं तो उससे भी आपको आराम मिलेगा। एंड जितने भी हार्ड फ्रूट्स हैं या हार्ड फूड्स हैं जैसे कि अखरोट हो गए, एप्पल हो गए, या फिर इनफैक्ट पिज्ज़ा का क्रस्ट ही क्यों ना है, अगर आपको लगता है कि आपके दांत सेंसिटिव हैं तो एप्पल बाइट करने की बजाय उसे आप कट करके खाएं। उसी के साथ साथ मेक श्योर कि अगर आप कुछ आइसक्रीम ले रहे हैं तो उसके बाद आपको गर्म कुछ नहीं खाना है एंड वाइसे वर्सा, क्योंकि सेंसिटिविटी इससे बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और जब भी आप ब्रश करें बहुत ही हल्के हाथों से ब्रश करें, नहीं तो आपके गम्स जो हैं वो डैमेज हो सकते हैं और उनमें से ब्लीडिंग भी हो सकती है। हर 6 महीने में डेंटल चेकअप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि अगर कोई कैविटी है या कोई भी दांतों से संबंधित दिक्कत है तो वो तुरंत आइडेंटिफाई भी हो जाए और उसका समय से इलाज भी हो जाए।
ऑल्सो जितने भी लोगों को विजडम टूथ वाले एरिया में पेन रहता है या दर्द रहता है, उन्हें लगता है खाना जो है वो फंस जाता है, सो टूथपिक के बदले आप एक बेबी ब्रश का इस्तेमाल, क्योंकि बेबी ब्रश जो छोटे बच्चों का होता है वो दांतों के अंदर जाकर आपके दांतों को अच्छे से क्लीन करता है। अच्छा, उसी के अलावा तीन ऐसी चीज़ें जो आपके दांतों के लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकती हैं, जिनमें है लौंग, जो कि बेसिकली आपके दांतों के दर्द को भगाता है। उसके अलावा कॉटेज चीज़ और पनीर, अगर आपने कोई भी ऐसा फूड आइटम खाया है जो कि आपके दांतों को स्टेन कर देता है, उसके बाद पनीर खा लीजिए, आपके दांत पीले नहीं पड़ेंगे। और साथ साथ पाइनएप्पल भी आपके दांतों को सफ़ेद करने में आपकी मदद करता है। वेल, I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर ऐसे वीडियोस आप और देखना चाहते हैं so like, share and subscribe Trends9।